इस वागत है आप सबका मैं विबेग बंद्रा मोडिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट बिजनेस कोच आज खुश खबरी लेके आया हूँ आपके लिए आप सब बिजनेस या तो शुरू कर रहे हैं या कर चुके हैं या बहुत दिन से कर रहे हैं लेकिन सबको जरूरत है पैसा कहा से आए रोकणा क्या इश इन्वेस्टमेंट की दर से आए आज इन सारी प्रॉबलम का उत्तर एक ही विडियो में फट से देने वाला हूँ आज च पैसा ऐसे ही लेते हैं या तो पिताजी से लेते हैं या दोस्ट से लेते हैं रिष्टेदार से लेते हैं और तीसरा एफ क्या है फूल्स कहीं बार हम देखते हैं लोग किसी को जा कर बेहुकूब बना के आ गए बहुत बढ़ा आइडिया बहुत बढ़ा आइडिया लगा लगा दे पैसा तो फ्रेंड फैमिली फूल्स इसी तरह दे शुरू में पैसा लिया जाता है लेकिन इसके बाद जो स्टेज आती है उसको बोलते एंजल इंवेस्टर ये स्टार्ट अप की और्ली स्टेज है एंजल इंवेस्टर कौन है ये वो एक एंजल की तरह आता है मैं डीटेल में आगे समझाता हूँ फिर आता है प्राइवेट इकुटी ये वो है जो बिजनस बड़ा उने के बाद इंवेस्ट करता है आज जारा बात करते है वेंचर कैपिटलिस्ट और प्राइवेट इकुटी इंवेस्टर इन दोनों के बारे में वेंचर कैपिटलिस और प्राइवेट एक्विटी में सबसे बड़ा अंतर ये है कि वी सी आपके लिए सीड कैपिटल लाता है और प्राइवेट एक्विटी आपके लिए ग्रोथ कैपिटल लाता है दोनों में बड़ा अंतर है सीड कैपिटल आपको आइडिया में पैसा चाहिए, आपके पास किवल आइडिया है, बिजनस नहीं है, लेकिन आप चाहते हैं कोई आपके साथ इंवेस्ट कर दे, तो ये वेंचर क्यापिटल के पास जाना पड़ेगा, जो वेंचर क्यापिटल इंवेस्टर होते हैं, प्राइवेट इक्विटी जो होता है, वो हर धंदे में फोकस नहीं करता, वो सॉफ्टवेर के धंदो में फोकस करता है, वो टेक्नोलजी में करता है, वो बायो टेक्ट में करता है, लेकिन पी इंवेस्टर हर स्टेबल बिजनस में फोकस करता है, पी इंवेस्टर हर स्टेबल बिजनस में फोकस करता है जब business start हुए बेना पैसा लगा रहता है तो VC अभूमन कम पैसा लगाता है में बिट्वीन वन मिलियन डॉलर तो मैक्सिमुम फाइव मिलियन डॉलर लेकिन पी ई तो शुरुआती दस मिलियन डॉलर से करता है और वो काफी पैसा लगाने के लिए अग्रेसिव रहता है देखिए VC जो होता है ना उसका शुरू से ही focus होता है कि ये company पट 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 जल्दी बड़ी हो जाए इसलिए बड़ी growth oriented company में काम करता है उसका focus profit पर नहीं है venture capital investor को आपसे profit नहीं चाहिए उसको आपसे sales चाहिए उसको आपसे बड़ा market share चाहिए लेकिन P.E. को आपसे sales नहीं profit चाहिए मैं समझा पा रहा है उपको यानि की VC sales पर focus करेगा P.E. profit पर focus करेगा इसका मतलब है VC top line पर focus करेगा आपकी पी एनल अकाउंट बनता ना पी एनल statement वो टॉप लाइन पर focus करता है यह bottom line पर focus करता है यह कहता है कि भाई या final profit दिखाओ sales कितने भी हो VC focus करेगा market share बड़ा हो जाए P.E. फोकस करेगा profit share बड़ा हो जाए दोनों में बड़ा अंतर है जो कि P.E. को अब ऐसा है उसको जल्दी बाहर निकलने की नहीं है लेकिन VC की VC के दिमाग में बहुत जल्दी है VC को क्या है कि भाई इसने नई कंपनी चालू करी इसके पास बड़ी अच्छी technology लग रही है अभी इसकी valuation एक करोड की करके इसको 30 लाग दे लेता हूँ 30% equity ले ले लेता हूँ यह पटपट पटपट कंपनी एक करोड से 100 करोड हो जाएगी ज जिया था 30 लाग मिलेगा 30 करोड अरे जल्दी कर जल्दी कर प्रॉफिट आए ना है तेरा valuation बढ़ा करा देंगे हम P.E. stable है उसको इतना जल्दी नहीं है वो कहता है अच्छे से काम करो दियान से काम करो प्रॉफिट लाके दिखाओ expansion बिना प्रॉफिट के मत कर देना P.E. को चिंता है मेरा पैसा डूबना नीची है V.C. पहले ही त्यारी करके आता है इसको पड़ा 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 करके दिखा देंगे दुबारा valuation करेंगे दूसरा investor लाएंगे अपना stake उसको बेचूँगा अपनी टोपी उतारके उसको पहनाऊँगा मैं बाहर हो जाऊँगा V.C. शुरू से ही ये सोच किया आता है आपकी कंपनी में वो हाई रिस्क पे काम करता है ये लो रिस्क पे काम करता है V.C. अबुमन दूसरे V.C. को टोपी पना के निकलता है P.E. रुका रहता है IP.O. आने का वेट करता है और उसका exit IP.O. के साथ होता है इंवेश्मेंट छोटा है V.C. का वो हाई रिस्क पे काम करेगा इसका इंवेश्मेंट बहुत बढ़ा है ये हमेशा लो रिस्क पे काम करेगा अब देखे समझेए वी सी क्योंकि छोटे-छोटा इंवेश्मेंट करता है तो वो 100 कंपरी में छोटे-छोटा इंवेश्मेंट कर देता है वो जानता है 100 में 90 फेल होंगी ही लेकिन उसको पता है यह जो 10 बड़ी होने वाली है ना ये दस उसको इतना बढ़ा कर देंगी कि पिछले 90 का पैसा बाहर आएगा और आने वाले दोस्तों का भी पैसा पहले ही कमा के देदेगा ये VC शुरू से ही उस कंपनी पर फोकस करता है जो तेजी से बड़ी होती है जिसकी अगली वैल्यूशन भी बहुत बड़ी हो जाएगी P.E. का चकर नहीं है P.E. कहता है भाया रिस्क नहीं चाहिए मुझे मुझे को stability चाहिए वैसे तो दोनों का ही फोकस सेम होता है कि अपने अपने investment की value को enhance कर सके अपने stake की value को enhance कर सके दोनों P.E. और VC और भी कहीं सारे P.E. और VC के संपर्क में हमेशा रहते हैं दोनों का ही मिलता है यह लेटर अच्छी स्टेज पर जाके मिलता है यह और debt financing और private equity यह similar स्टेज पर आते हैं जब business का model business का method company की sales company की profitability उसका operation stable होता है तब आपको बड़ा investment और चाहिए expansion के लिए तो लोन और private equity दोनों ले सकते हैं पर ध्यान दीजिए अगर आपके business में profitability और cash flow बहुत दादा अच्छा है तो private equity को मत बुलाईए अपना stake क्यों देते हैं छोटे से करदे पे आप समझ पा रहे हैं 9% 12% पे आप loan लेकर के आप फटा फट नया business expand करें लेकिन अगर आपके business में आपको लगता है कि risk है आपके business में लगता है कि आप हाथ के हाथ EMI नहीं पे कर लाएंगे तो equity private equity लियाए अगले दिन से EMI देने का जंजट तो नहीं है कम से कम वो आपको और assurance देता है और अपने stake को बढ़ा करने में लगा है उसको तुरंद पैसा नहीं चाहिए bank हाथ की हाथ पैसा लेना शुरू कर देगा आपको loan देते ही EMI चालू कर देगा कम से कम private equity के साथ ऐसा नहीं होगा तो मैंने आपको तरीके बताए बिजनस में पैसा आता कैसे है यही मेरा focus रहता है आज पैसा एकठा करना बहुत मुश्किल काम है नेगेटिव cash pro और नेगेटिव profitability के करण सारे startup बंद हुआ जा रहे हैं मैं इस तरह के कई वीडियो बना रहा हू और leadership funnel में इसके ओपर detail में discussion आजकल कर रहा हूँ इस पे एक chapter हमने आइड किया हुआ है अपनी leadership funnel में कि आपको fund किस समय कहां पे कैसे चाहिए और अगर आपको fund चाहिए आपको इसकी detail help चाहिए इसी number पे phone करिए और यहां पे आप हमारी corporate team से बात करिए वो आपके लिए आक marketing में आपके business model को आपके startup idea को समझ के आपको पैसा देने के लिए तयार रहती हैं यह leadership funnel मील का पत्थर साबित हो रहा है केवल training नहीं कर रहे हैं छे महीने 25 framework देते हैं आपको come on कितने 25 framework इन 6 महीनों में देते हैं जिससे आप अपने business को step by step step by step हमारे assignment coach की मदद से hand holding के द्व करते हैं जो आपको मदद कर सके हमारे देश के छोटे-छोटे entrepreneur जिनके पास potential बहुत है लेकिन उसको performance में convert नहीं कर पा रहे उसी के लिए मैं ऐसे वीडियो बना रहा हूं इस चैनल को तुरं सब्सक्राइब करिए और अगर आपके आसपास कोई हमारे चैनल की जरूरत में उसको subscribe कराके नियमित रूप से हमारे वीडियो दिखाईए ये वीडियो उन लोगों को शेर करिए जो बच्चे देख रहे हैं वीडियो अपने पिता को अपने चाचा को अपने मित्र को अपने बड़े भाईयों को सब को ये वीडियो शेर करिए अपने business circle में करिए ताकि कि लोगों को पता चले पैसा कैसे लाया जाए मारकेट से मैं आपको फिर याद दिला रहा हूं बहुत सारे देशवासियों को सपना इसलिए मर जाता है क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है ये वीडियो जरूर पूरे भारत में फलाके उनकी मदद करें I'm sure आपने वीडियो क बना देता हूं इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद